आवाज़ तो पहुँच रही है, गई भी है, ज- अ, हमें विश्वास सूत्रों से पता चला है, लेकिन उसके बावजूद भी अनसुनी कर रही है तो अब उनकी मत है, क्या क्यों कर रही है। अनसुनी करने का भी एक सीमा होता है। जब हम लोग अपने सीमा से बाहर होंगे तो ये उग्र होंगे, तो कहीं ना कहीं धरना प्रदर्शन, आमरण अनशन पर तो उतरना होगा।
घुट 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 के जो मर रहे हैं, उससे अच्छा है कि एक बार साफ ही कर दीजिए ना, खत्म, कहानी खत्म हो जाएगा। माननीय मुख्यमंत्री जी भारत में, बिहार में बहुत विकास काम किए हैं और बहुत विश्वास था, लेकिन अब विश्वास धीरे टूटता जा रहा है।
प्रधानमंत्री विकलांग से दिव्यांग नाम रख दिए, लेकिन उनको ये फुर्सत नहीं है कि राज्य में दिव्यांग पर क्या काम होता है, क्या पैसा दिव्यांग को मिलता है। दिव्यांग को चार सौ रुपया पेंशन मिल।
नमस्कार, मैं नंदन, आप देख रहे हैं ek news24। इस वक्त मौजूद है गर्दनीबाग धरना स्थल पर। देखिए पंद्रह दिन हो चुके हैं, लेकिन विशेष शिक्षक अभी भी धरने पर बैठे हुए हैं। निष्कर्ष की बात करें तो वो नहीं ही निकला है, पंद्रह दिन हो चुके हैं, अभी तक दो हफ्ते से ज़्यादा हो गए, सरकार बातें नहीं सुन रही।
पंद्रह दिन हो चुका है, फिर भी हम लोग बैठे हुए हैं और जहाँ तक हमारी संख्या बढ़ ही रही है। हम लोग के सपोर्टर में पूरे बिहार के जितने भी प्रशिक्षित हैं टीचर, सारे लोग अभी भी एकजुटता के साथ बैठे हुए हैं और उनका कहना है कि जब तक मांगें पूरी नहीं होगी हम यहाँ से हटने वाले नहीं हैं। और हमारे कुछ साथी अ, अभी भी इस प्रयास में लगे हुए हैं कि हमारा काम हो जाए, सामंजन हो जाए। तो जब हमारे साथी इतने जोर शोर से, से लगे हुए हैं तो मैं समझता हूं कि हमारा काम होगा ही, सामंजन सरकार को करना ही पड़ेगा।
किस तरीके से अनसुनी कर रही है सरकार, क्योंकि चौदह दिन पंद्रह दिन हो गए हैं, ऐसा तो होगा नहीं कि हमारे माध्यम से ही आपकी आवाज़ वहाँ तक तो पहुँच ही रही होगी, लेकिन यहाँ पर कोई देखने नहीं आ रहा।
हाँ, आवाज़ तो पहुंच रही है, गई भी है, ज- अ, हमें विश्वास सूत्रों से पता चला है, लेकिन उसके बावजूद भी अनसुनी कर रही है तो अब उनकी मत है, क्या क्यों कर रही है। लेकिन कितने दिन करेंगे, एक दिन न एक दिन तो सुनना ही पड़ेगा ना। अनसुनी करने का भी एक सीमा होता है। जब हम लोग अपने सीमा से बाहर होंगे तो ये उग्र होंगे, तो कहीं ना कहीं धरना प्रदर्शन, आमरण अनशन पर तो उतरना होगा। और ये सरकार की बाध्यता होगी, वही उक- उकसाएगी कि आप लोग आमरण अनशन करें और जो भी करना है जो करें, उनकी बाध्यता होगी। हम लोग शौक से नहीं करेंगे, लेकिन जब वो नहीं सुनेंगे तो हम समझ रहे हैं कि वो हमारी भी परीक्षा ले रहे हैं, तो उस परीक्षा में हम लोग पास होने के लिए तैयार हैं और कुछ भी कर गुजरने के लिए हम लोग सारे शिक्षक तैयार हैं पूरे बिहार के।
कब तक शांतिपूर्ण हड़ताल करेंगे? पंद्रह दिन हो गया है।
पंद्रह ने हम लोग शांति प्रिय है और भारतीय संस्कृति के अनुसार, लेकिन अब मजबूर करेंगे उग्र होने के तो होना पड़ेगा। फिर अब जो करना आना हो, वो फायरिंग कराए, गोली चलवाए, लाठी चलवाए, आंसू को छोड़वाए, उनकी इच्छा है, वो तो भाई राजा हैं, वो लोग कुछ भी कर सकते हैं। हम तो प्रजा हैं, अपनी मांग है शांति से, शांति से मांग रहे हैं, फिर मजबूर होकर रहे हैं तो देखते हैं हम लोग कब तक वो करते हैं। फिर हम लोग अपने जो हमारा जितना सहन सकते हैं उसका हम लोग कर रहे हैं, फिर देखेंगे आगे क्या करना है हम लोग को। आमरण अनशन भी करेंगे हम लोग,
लाठी भी चलवा सकते हैं, फिर क्या करेंगे आप?
खाड़ेंगे लाठी, उनकी चाहे समाप्त करना है क्या तो जान प्राण ले सकते हैं, ले ले।
जान प्राण दे देंगे, उससे मिल जाएगा।
हाँ तो क्या करेंगे?
अभी तक पंद्रह दिन से नहीं मिला, जीते जी नहीं मिला,
बात है घुट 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 के जो मर रहे हैं, उससे अच्छा है कि एक बार साफ ही कर दीजिए ना, खत्म, कहानी खत्म हो जाएगा।
शहीदों में नाम हो।
बिल्कुल।
अच्छा, पहले विशेष का दर्जा देना आप लोगों को, सत्रह साल अठारह साल से विगत आप लोग काम करते आ रहे हैं, उसके बाद इस तरीके के सिचुएशन पैदा कर देना, क्रिएट कर देना कि आप लोगों को धरना स्थल पर बैठना पड़ रहा है, वो भी नॉर्मली नहीं, कभी महिला शिक्षक भी दिख रही हैं, बच्चे भी दिखे थे।
देखिए, हमें तो उम्मीद नहीं था कि सरकार मैंने कितना संवेदनशील मामला पर इस तरह चुप बैठ जाएगी, लेकिन हम बहुत नाराज़ हैं। और सरकार बहुत, मैं माननीय मुख्यमंत्री जी पर बहुत विश्वास था और माननीय अपर मुख्य सचिव के के पाठक पर, पर कि सर कि शिक्षा विभाग उन्होंने बहुत अच्छा काम किया है। माननीय मुख्यमंत्री जी भारत में, बिहार में बहुत विकास काम किए हैं और बहुत विश्वास था, लेकिन अब विश्वास धीरे टूटता जा रहा है। अब देखिए, अब तो अगर अंत भला सब भला, लास्ट में अब अभी कम से मान जाए, नहीं तो हम लोग आमरण अनशन करेंगे। अपने घर में हम अछूत की तरह रह रहे हैं हम लोग। और दिव्यांग बच्चे को कहते हैं कि समावेशी विकास होना चाहिए, समावेशी दिव्यांगों को चार आरक्षण हम दिए हैं। आरक्षण क्यों, किस काम का? जो दिव्यांग बच्चे पढ़ेंगे नहीं, उनके लिए विशेष शिक्षक सत्रह साल सेवा दे रहे हैं, उनके प्रति आप संवेदनशील नहीं हैं, तो उन बच्चों के लिए आप नहीं हैं तो फिर कैसे कि हमारे बच्चे के लिए आप नहीं ध्यान दे रहे हैं ना, उन बच्चों को ध्यान दे रहे हैं, उनको शिक्षक को ध्यान नहीं दे रहे हैं, सिर्फ बाहरी लोग बढ़ते जा रहे हैं। ये भी आप निकाले हैं वैकेंसी अभी विशेष विद्यालय अध्यापक का। पहले तो विशेष विद्यालय क्या है, विशेष विद्यालय मतलब स्पेशल स्कूल होता है, जब ब्लाइंड के बच्चों के लिए अलग स्कूल, मूकबधिर बच्चे अलग स्कूल, मंदबुद्धि अलग, वो विशेष, विशेष, विशेष विद्यालय होता है। आपका तो इंक्लूसिव स्कूल है। हम लोग के द्वारा आप शिक्षकों को ट्रेनिंग कराते हैं, आप हम बताते हैं कि समान, समान विद्यालय, विशेष विद्यालय, असमावेशी विद्यालय, ये हम लोग पढ़वाते हैं। आज आप कह रहे हैं कि कर, उसमें आप कर दिए हैं कि विशेष विद्यालय अध्यापक, जबकि पद होना चाहिए सीधे विशेष शिक्षक होना चाहिए। स्पेशल स्कूल नहीं ना आप, आप बहाल कर, उसके लिए बहाल कर रहे हैं। आप समान में स्कूल विशेष समान, इसमें समावेशी, समावेशी है, समान बच्चे से दिव्यांग बच्चे पढ़ते हैं, उस समावेशी शिक्षा है। समावेशी के साथ समावेशी शिक्षक होना चाहिए, तो मैं विशेष शिक्षक होना चाहिए था ना। आप कर दिया समय विशेष विद्यालय, विद्यालय विशेष बना दिए, विद्यालय विशेष बनाने की जरूरत नहीं है। समान विद्यालय में ही विशेष आवश्यकता वाले समान बच्चे पढ़ते हैं और समान शिक्षक पढ़ाते हैं, लेकिन विशेष शिक्षक कहते हैं उनके द्वारा एजुकेशनल सपोर्ट मिलता है, शैक्षणिक समर्थन मिलता है, ये व्यवस्था की गई।
स्पेशल कोर्स धरना पे बैठने के लिए किए थे, सामान्य शिक्षक से अलग, इसीलिए आप लोग को रखा गया था।
उस समय हम लोग बिल्कुल नहीं जानते थे special D Ed, special B Ed, special M Ed. हम लोग दिव्यांगता के क्षेत्र में एक अपना मानदेय के साथ साथ समाज सेवा करने के भी प्रतिबद्ध थे, लेकिन सरकार हमको नहीं लगता है कि उस सरकार का सारा अधिकारी का और सारा सरकार के मंत्री लोग का दिमाग खराब हो गया है। हम तो यही कहेंगे, वो तो यहाँ तक कि इंटरव्यू लिया था वो डीएम लेवल का, डीएम इंटरव्यू लिया था, डिस्ट्रिक्ट सिविल सर्जन लिया था, रेड क्रॉस के सोसाइटी के चेयरमैन लिया था, बड़े बड़े एडीएम पदाधिकारी लिए थे, डीओ लिया था, डीएससी लिया था। लेकिन उस इंटरव्यू लेने के बाद भी हम लोग सारा इंटरव्यू पास करके योगदान किए। उस समय हम लोग को जनरल समान शिक्षक का तिगुना मानदेय था, तो हम लोगों को लगता था कि हम कुछ जगह पर रहेंगे, इज्जत प्रतिष्ठा था। लेकिन आज का स्थिति ये हो गया कि समान शिक्षक का कहाँ पैंतालीस हजार चल गया, हम लोग को वेतन कहने लायक नहीं है, वही है।
जो रखा गया था वही के वही है।
और सरकार दिव्यांग बच्चों को कह रही है कि काम करते हैं, प्रधानमंत्री विकलांग से दिव्यांग नाम रख दिए, लेकिन उनको ये फुर्सत नहीं है कि राज्य में दिव्यांग पर क्या काम होता है, क्या पैसा दिव्यांग को मिलता है। दिव्यांग को चार सौ रुपया पेंशन मिलता है, किस आधार पर चार सौ वेतन किस लिए मिलता है? पढ़ने के लिए उसको स्टाइपेंड स्कॉट सौ में पाँच परसेंट मिलता है। हम लोग के बिहार में पाँच लाख करीब करीब दिव्यांग है, उसमें पाँच हजार को स्कॉट अलाउंस मिलता है, स्टाइपेंड मिलता है, बाकी को पदाधिकारी मार जाते हैं पैसा, पदाधिकारी मार जाते हैं, कोर्स चलाते हैं, ब्रिज कोर्स चलाते हैं, हैं, स्पर्श केंद्र चलाते हैं, मनोविकास मन स्थिति के बच्चे को समावेश करके पढ़ाते हैं हम लोग। और सरकार अलग स्कूल झूठ मूठ को बात करता है, अलग बहाली निकालने का बात करता है, ये भी बहाली लंबा खींचेगा, लेकिन हम लोग को डिस्टर्ब किए हुए है। सरकार को ये है, पदाधिकारी का ये मन में बात अंदर है कि भाई टीचर को बहाली हो जाएगा तो ये सब नहीं मिलेगा, ये मनोविकास केंद्र का पैसा लूट खसोट का मिलने वाला नहीं है। स्पर्श केंद्र, हियरिंग इम्पेयर्ड गूंगा बहरा को पढ़ाई स्पेशल कोर्स चला के किया जाता है, और उसमें उन लोग को खाना पीना रहना सारा व्यवस्था का पैसा मिलता है। और रिसोर्स टीचर को खाली खटना रहता है, रात दिन चौबीस घंटा ड्यूटी करता है, चौबीस घंटा रिसोर्स टीचर समा विशेष शिक्षक दिव्यांग शिक्षक कई नाम है, हम लोग करते हैं। लेकिन पदाधिकारी फिर जाकर छोटा पदाधिकारी बड़ा पदाधिकारी का रिपोर्ट देता है कि ये लोग काम नहीं करता है, सारा काम हम करते हैं लेकिन ये लोग काम नहीं करता है। वो चाहे सर्वे हो, दिव्यांग का गिनती हो, आपको अनाथ बच्चा का गिनती हो, आंगनबाड़ी को शिक्षा देना हो, ट्रेनिंग देना हो, समान शिक्षक को प्रशिक्षित करना हो, इलेक्शन करवाना हो, मजिस्ट्रेट बनना हो, सब बना देगा, लेकिन पैसा नहीं दे सकता है। मानदेय मजदूरी, खाना, बच्चा, हम लोग को बच्चा कैसे पढ़ेगा लिखेगा, उस सरकार को पते नहीं है, पदाधिकारी को पते नहीं है, एकदम गूंगा बहरा है, अंधा है।
पहले पुरुष शिक्षक आए, धरना दिए, फिर आप लोग आए, आप लोगों ने भी धरना दिया, फिर ये दिन आ गया कि दिव्यांग बच्चे जो थे वो भी आ गए, लेकिन अभी तक सरकार
देखिए, पुरुष और महिलाएं ये नहीं, हम लोग तो जभी से कर दे रहे हैं इक्कीस इक्कीस नवंबर से, तो यहाँ पुरुष महिलाएं सभी हैं। और दिव्यांग बच्चे जो बोल रहे हैं कि आए थे, वो तीन दिसंबर था जो विश्व विकलांग दिवस था, वो हम लोग मना रहे थे, क्योंकि हम लोग उन बच्चों के प्रति संवेदनशील हैं, हम लोग उनके प्रति उनके साथ कार्य करते हैं।
आप ही लोग के संवेदनशील होने से हो जाएगा कि जिन्होंने विशेष का दर्जा दिया उन्हें भी होना पड़ेगा ना।
अब वो नहीं हो रहे, अरे हम तो देख रहे हैं ना सरकार कितनी संवेदनशील है। आज किसी के घर में शादी है, कोई उच्च अधिकारी के घर में शादी है, तो हमारे तेजस्वी जी को आ, कोई तबीयत नहीं खराब होता है, कुछ नहीं होता है, वो पहुंच जाते हैं उनके शादी में। कल एक रैली था तो उसमें वो पहुंच गए थे, लेकिन एक दिन पहले तीन तारीख को दिव्यांग दिवस था, वो कित किस तरह के मतलब कितना वो संवेदनशील हैं वो तो उस दिन दिख गया उनका, कितना है वो दिख गया कि तीन तारीख को आपका दिव्यांगता, हम लोग का जो दिव्यांगता बच्चे, दिव्यांग बच्चों लोग का दिव्यांगता दिवस था, उस दिन वो उन्होंने कहा कि मेरा तबीयत खराब है, आज मैं वहाँ नहीं आ सकता हूँ। इतनी बड़ी बड़ी रैलियों में वो पहुंच सकते हैं, उनकी तबीयत नहीं खराब होती है, लेकिन वो दिव्यांगता दिवस में नहीं है, तो उनकी संवेदना दिखती है वहाँ पर कि आप हमारे प्रति क्या संवेदनशील होंगे, विशेष शिक्षकों के प्रति आप कितना संवेदनशील हैं, आप दिव्यांग बच्चों के प्रति, वो संवेदना उनकी दिख रही है। और हम लोग तो भाई विशेष शिक्षक हैं, हम लोग सब चीज़ जानते हैं कि किस तरह किनको किस तरह से क्या सुनवाना है, दिखवाना है, बोलवाना है, वो उनको हम करवा के रहेंगे।
तो इस वक्त हम मौजूद है गर्दनीबाग धरना स्थल पर। आप देख सकते हैं कि बिहार के तमाम जिलों से चलकर विशेष शिक्षक आए हुए हैं और पंद्रहवा दिन हो गया है, आज पंद्रहवा दिन है, लेकिन अभी तक कोई निष्कर्ष नहीं निकला है। साफ तौर पर मुख्यमंत्री और उप मुख्यमंत्री से नाराज ये लोग अभी भी दिख रहे हैं। चलकर देखते हैं आगे क्या होगा और क्या निष्कर्ष या फैसला निकलता है। तो ये थी आज की रिपोर्ट। बाकी ऐसे और तमाम खबरों के लिए हमारे साथ बने रहे और देखते रहे news24. मैं नंदन अपने सहयोगी पिंटू के साथ, धन्यवाद।